नमस्का दर्शको आप देख रहे हैं BTV बरेली दर्शको आज हम आपको गदर 2 और Oh My God 2 के Box Office Collection के बारे में पताएंगे गदर 2 और Oh My God 2 फिल्म 11 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी दर्शको सबसे पहले हम आपको गदर 2 के बारे में जानकारी देंगे गदर 2 गदर एक प्रेम कथा का दूसरा भाग है जो निर्देशक अनी शर्मा के निर्देशन में बनाई गई है दर्शको सनी देउल, अमीशा पटेल और उतकर्श शर्मा की इस फिल्म को लेकर लोग काफी समय से इंतिजार कर रहे थे आपको बता दे कि इस फिल्म रिलीस होने से पहले ये अनुमान लगा लिया गया था कि फिल्म अच्छी कमाई करेगी दर्शको 11 अगस्त शुकरबार को जब ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीस हुई तो बड़ी संख्या में लोग इसे देखने बहुचे और पहले दिन ही गदर टू ने अच्छी कमाई की अब हम आपको इस फिल्म के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में बताते हैं पहले दिन 11 अगस्त शुकरबार को इस फिल्म ने 40 करोड 10 लाग की कमाई की दूसरे दिन शनिवार को 43 करोड 8 लाग की कमाई की तीसरे दिन रविवार को 51 करोड 70 लाग इस फिल्म ने कमाई चौते दिन की बात करें तो सुमबार को 38 करोड 70 लाग इस फिल्म ने कमाई पंदरा अगस्त को सबसे जादा पाचमे दिन फिल्म ने 55 करोड 40 लाग रुपे कमाई वहीं छटे दिन बुधबार को 32 करोड 37 लाग रुपए इस फिल्म ने कमाई है। साथ में दिन की बात करें तो गुरुबार को 23 करोड 28 लाग रुपए इस फिल्म की कमाई हुई। आठ में दिन दूसरे शुक्रुबार को 19 करोड 50 लाग की इस फिल्म ने कमाई की। दर्शको अब हम आपको सुपर स्टार अक्षा कुमार की फिल्म Oh My God 2 के बॉक्स आफिस कलेक्शन के बारे में बताते हैं ये फिल्म 11 अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी ये फिल्म डिरेक्टर अमित रोय के डिरेक्शन में बनाई गई है जिसमें मुख्य भूमिकाओं में अक्षा कुमार, पंकेतिर पार्टी और यामी गौतम हैं दर्शको इस फिल्म ने पहले दिन 11 अगस्त शुकरबार को 10 करोड 26 लाग की कमाई की थी दूसरे दिन शनिवार को 15 करोड 30 लाग की और तीसरे दिन रविवार को 17 करोड 55 लाग की कमाई की थी इसके लाबा बता दें आपको चौते दिन सौंबार को 12 करोड 6 लाग रुपए इस फिल्म ने कमाई थे 15 अगस्त मंगलवार को 5 में दिन इस फिल्म ने 17 करोड के लगभग कमाई की 6 दिन बुद्वार को 7 करोड 20 लाक रुपे की कमाई की 7 में दिन गुरुबार को 5 करोड 58 लाक रुपे इस फिल्म ने कमाई वहीं आठमे दिन की बात करें तो लगभग 6 करोड रुपे की कमाई इस फिल्म ने की दर्शको सूपर स्टार अक्षा कुमार की ये फिल्म जल्द ही 100 करोड का बिजनिस करने वाली है आपको पता दें अक्षा कुमार की ये फिल्म लोगों को काफी पसंद आ रही है